सचिन पाइलेट टेल अलकारा सीएम भजनलाल शर्मा प्रदेश में जो कुछ भी हो रहा है उस पर सचिन पाइलेट की नज़र है तो अच्छे नीता की पहजान यही है कि वो सत्ता में होते हुए जनता के लिए जितना काम करते हैं उतना ही विपक्ष में होते हुए भी सजब रहते हैं नवश्कार मैं आपके साथ देवी का और आप देखना शुरू कर चुके हैं राजसान समवार साड़क हाथ से में सचिन की मौत वाला लेटर शोशल मीडिया पर वाइरल हुआ तो विपक्ष के गहलोज समेथ कही नेता सरकार पर हमलावार हो गए इदर कॉंग्रेस नेता सचिन पाइलेट ने सीम भजनलाल शर्मा को पत्र लिखा और सचिन पाइलेट ने इस मामलेक में सरकार से समवेदन शील होने का आगरेभी किया पाइलेट ने पत्र में लिखा कि सचिन शर्मा पर पूरा परिवार निरभर था राजसान के दोसा में गलत ब्लड ग्रूप का खून चड़ाने से राजसान के सबसे बड़े हस्पताल SMS हॉस्पिटल में कुछ दिन पहले सचिन शर्मा की मौत हो गई पाइलेट ने पत्र में लिखा है कि सचिन शर्मा का पूरा परिभार उन पे निर्भरता सचिन पाइलेट ने इस मामले में सरकार से समवेदन शील होने का आग्रह किया साथी पाइलेट ने पत्र में लिखा कि सचिन शर्मा पर पूरा परिभार निर्भर है बतादे कि राजस्तान की भजनलाल सरकार ने सचिन के निधन के बाद पांच लाग की मदद दिया पाइलेट ने सचिन शर्मा के परिवार को मदद बढ़ाने की मांग रही चानकारी की अनुसार सचिन शर्मा नामक युवक की सड़क दुरगटना में घायल होने के बाद हस्पताल में भर्ती कराया गया जिसके बाद परीचनों का आरोफे की हस्पताल दौारा गलत ब्लट च पचास लाख रुपे तथा एक आदमी को सरकारी नौकरी देने की मांग की है इस वीडियो पर आपकी क्या राय है और आपके अनुसार म्रतक के परिवार को क्या मदद मिलने चाहिए हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और देखते रहीए राजसान संभार कोरोना सोल्टेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिसफेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनरजी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है क्योंकि कोरोना सोल्टेक में हमारा मानना है कि देश के रिसॉर्सिस को सस्टेनेबल बनाने के लिए जरूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कॉंट्रिबिशन हो इसलिए सोलर प्रोजेक्ट की टाइमली डिलेवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए ततपर रहते हुए सोलर एनरजी का पूरा पुटेंशल आपको मिले इसी दिशा में काम करते हैं